Hello friends, welcome back in our YouTube channel Love to Learn. तो दोस्तों, जैसे आप सभी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, तो आज हम लोग एक न्यू टॉपिक को कवर करेंगे जो होगा हमारा food packaging and its function, यानी कि food packaging क्या है और कौन से फंक्शंस है food packaging के। तो इफ़ आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब फर्स्ट ऑफ ऑल आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब kijiye और साथ में चैनल को लाइक कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दिया है, तो आप वहां से हमारे चैनल को मीन्स हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं कि food packaging क्या है और कौन से कौन से उनके functions होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, packaging है तो packaging का वर्ड आती है हमारे दिमाग में क्या बात आता है, मतलब कि किसी भी चीज़ को पैक करना। packaging क्या होता है? किसी भी चीज़ को पैक करना। बट हम लोग सीधा इसका Definition नहीं दे सकते हैं ना। मान लीजिए हम लोग के एग्जाम में आ गया कि what is packaging, सीधा नहीं लिख सकते ना कि पैक ऑफ एनीथिंग। तो packaging का एक Definition दिया गया ये है, packaging is the science, art and technology, यानी कि packaging एक साइंस है, आर्ट है और टेक्नोलॉजी है, ऑफ एनक्लोजिंग और protecting products for distribution, storage, sale and use. यानी कि packaging एक ऐसा मेथड है, ऐसा साइंस टेक्नोलॉजी है जिसमें हम लोग किसी भी फूड प्रोडक्ट को या फिर कोई भी ऐसा प्रोडक्ट होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको बचाने के लिए उसको पैक करते हैं, ताकि हम लोग उसका अच्छे से डिस्ट्रीब्यूशन कर सकें, यानी डिस्ट्रीब्यूट कर सकें, उसको स्टोर करके रख सकें लॉन्ग टाइम के लिए, साथ में उसको सेल कर सकें और उसको यूज कर सकें। तो वो होता है packaging. आगे है फूड। फूड जैसे कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, मतलब कि बिना फूड के हम लोग अपनी लाइफ का कोई भी चीज़ सोच ही नहीं सकते, मतलब कि विदाउट फूड आप कुछ कर ही नहीं सकते। फूड के अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि हमारे ह्यूमंस बॉडी को रिक्वायरमेंट होती हैं। तो चलिए फूड के बारे में जानते हैं, फूड क्या होता है। Food is any substance food is any substance consume to provide nutritional support and energy for an organisms. यानी कि फूड एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि कंज्यूम किया जाता है किसी भी ह्यूमंस के द्वारा या फिर किसी भी पशुओं के द्वारा या कोई भी ऐसा लिविंग थिंग्स जिसके द्वारा फूड लिया जाता है, वो ऐसा इसलिए ताकि इनको न्यूट्रिशनल सपोर्ट मिल सके बॉडी में, ताकि इससे उनको एनर्जी मिले किसी भी वर्क को करने के लिए। तो वो होता है food. It contains essential nutrients such as carbohydrates, fats, proteins, vitamins, minerals and water. यानी कि जो भी फूड मटेरियल है वो फाइव एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को कंटेन करता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट हो गया, फैट्स हो गया, प्रोटीन्स हो गया, विटामिन्स हो गया, मिनरल्स हो गया। तो ये जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं उनके एक अलग अलग सोर्स होते हैं। इन the future कोई अलग वीडियो से मैं बनाऊंगा तो उसमें आपको मैं बताऊंगा कि कार्बोहाइड्रेट किस में मिलता है, फैट्स किस, कौन से ऐसे फूड मटेरियल्स है जिसमें फैट्स है, प्रोटीन्स है, विटामिन है, इस सबके ऊपर।
आगे है food packaging. हम लोगों ने packaging के बारे में जान लिया, अब फूड के बारे में जान लिया, अब हम लोग बात करते हैं कि food packaging क्या है, जो हमारा टॉपिक है। तो food packaging is the enclosing of food to protect it from damage, contamination, spoilage, pest attacks and tampering during transport, storage and retail sale. यानी कि food packaging एक ऐसा मेथड है जिसमें हम लोग जो हमारा फूड मटेरियल है उसको एनक्लोज करते हैं, मीन्स उसका packaging करते हैं ताकि उसको डैमेज से बचाया जा बचाया जा सके, कॉन्टेमिनेट होने से बचाया जा सके, जो फूड स्पॉइलेज वाली जो समस्या आती है उससे उसको बचा सके, पेस्ट का जो अटैक हो जाता है हमारे फूड मटेरियल पे उससे हम लोग उसको बचा सकें। साथ में जो टेम्परिंग होता है ड्यूरिंग ट्रांसपोर्ट, यानी कि टेम्परिंग यानी फूड मटेरियल जो है वो अपना जो एक्चुअल साइज है उसको खो देता है, टेम्परिंग कर देना देता है। साथ में जो स्टोरेज है और रिटेल सेल के लिए हम लोग food packaging को करते हैं। एक बात बताते हैं आपको, देखिए यदि आप फूड मटेरियल जब आपका हो जाता है, तैयार करते हैं हम लोग कंपनी वगैरह में तैयार होता है वो, और यदि आपको सीधा दे दिया जाए तो बहुत सारे ऐसे जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं या फिर फिजिकल फैक्टर जो उसको अफेक्ट करते हैं, इसलिए food packaging को किया जाता है। The package needs to be designed and selected in such a manner that there are no adverse interaction between it and the food. यानी कि food packaging जो हम लोग करते हैं उसके लिए इस टाइप की आ, मतलब कि आ, जो भी पैकेज हैं, मीन्स पैकेट्स हैं, उनको डिजाइन इस टाइप से करना चाहिए जिससे वो उनका इंटरेक्शन किसी भी फूड मटेरियल के साथ ना हो, मीन्स उसको भी किसी भी टाइप का मीन्स उससे नुकसान ना हो। Packaging types include bags, bottles, cans, cartons and trays. यानी packaging में हम लोग यूज कर सकते हैं बैग्स को कर सकते हैं, बॉटल्स हो गए, कैंस हो गया, कार्टून्स हो गया एंड ट्रेज हो गया, जिसे हम लोग बेसिक डेली लाइफ में देखते हैं। जैसे हम लोग केक वगैरह ऑर्डर करते हैं तो हमारा वो कार्टून्स में आता है ना एक डब्बे में, उसके बाद कैंस में हम लोग जो सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह पीते हैं, बॉटल्स में मान लीजिए दूध वगैरह लेके आते हैं, और ट्रेज जिसमें बहुत सारी चीज़ें खाने पीने की चीज़ें लेके आते हैं। तो ये कुछ packaging की चीज़ें हैं। Food packaging types, यानी food packaging हम लोगों ने पढ़ा तो उसका कुछ टाइप्स भी होता होगा ना। तो food packaging क्या है? The material mention above and be fashion into different type of food package and containers. यानी कि uh, जो मेशन uh, हम लोग uh, कुछ ऐसे मटेरियल्स को देखेंगे जो कि uh, जिसमें हम लोग कोई भी जो फूड मटेरियल है उसको हम लोग पैक करते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से हैं। packaging, ये उसके कुछ टाइप्स हैं: aseptic package, plastic tray, bags, bottles, boxes, cans and cartons. ये तो हमारा packaging टाइप हुआ। टाइप ऑफ कंटेनर एक कैसे कंटेनर है, तो प्राइमरी कंटेनर है ऐसे भी सभी। और एक एग्जांपल है कुछ फूड पैकेज जो मतलब कि जो भी फूड मटेरियल है उनको पैक किया गया है। तो मान लीजिए जो हमारा लिक्विड होल एग्स होता है, मतलब कि जो एग्स होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, एसेप्टिक पैकेज में उसको हम लोग पैक करते हैं। उसके बाद जो प्लास्टिक ट्रे है उसके ऊपर जो पोर्शन ऑफ फिश है उसको रखा जाता है, लिया जाता है। बैग्स में हमारा पोटैटो चिप्स वगैरह हो गया, आप लोग चिप्स वगैरह खाते हैं ना तो उसके ऊपर रैपिंग वगैरह देखते हैं ना, तो ये इसमें हो गया। बॉटल्स में जो हमारा सॉफ्ट ड्रिंक हो गया, ये इसके एग्जांपल्स हो जाएंगे। बॉक्सेज में box of soft drinks bottles, और कैंस में जो टोमेटो सूप वगैरह होता है वो, और कार्टून्स में कार्टून्स ऑफ एग्स। आगे है food packaging जो है उनके कुछ फंक्शन है। तो तीन मेन फंक्शन जो packaging के वो होते हैं, प्रोटेक्शन, कॉन्टेमिनेशन एंड कम्युनिकेशन। तो ये बहुत सिंपल चीज़ें हैं, चलिए बात करते हैं एक करके इनके बारे में। सबसे पहले है protection. Packaging first and foremost function is protection, यानी कि जो packaging है उसका सबसे फर्स्ट जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है वो है प्रोटेक्शन। कोई भी फूड मटेरियल है उसको कैसे प्रोटेक्ट किया जा सके। The most important function of packaging is to keep the product safe and secure from the outside environment. यानी कि जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है ये packaging, इसमें क्या होता है कि हम लोग इस चीज़ को पढ़ते हैं कि कैसे हम लोग हमारा जो फूड मटेरियल है उसको सेफ और सिक्योर कर सके जो आउटसाइड के एनवायरनमेंट है उससे। आगे है प्रोटेक्शन बाय सॉरी प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं, by placing a more or less effective barrier between the food and the environment, the package protective food from physical, chemical, microbial and micro microbial attack from the exterior and thus has a decisive effect on the shelf life of the product. यानी कि प्रोटेक्शन जब हम लोग लिखते हैं तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि जो भी एक लेस और मोर इफेक्टिव बैरियर है उसका यूज करते हैं फूड इन्वायर फूड को प्रोटेक्ट करने के लिए। और इस टाइप का हम लोग packaging करते हैं ताकि जो फूड मटेरियल है उसको हम लोग जो भी फिजिकल, केमिकल और माइक्रोबियल जो भी अटैक है उससे हम लोग उसको बचा सकें, और साथ में जो भी हमारा फूड मटेरियल है उसके सेल्फ लाइफ को भी हम लोग इंक्रीज कर सकें। आगे है communication. The quantity of information printed on a food package has been increase constantly. Communication में मतलब कि देखिए, मैं एक कस्टमर हूँ, मैंने एक चिप्स का पैकेट पर खरीदा, तो कम्युनिकेशन में क्या होता है कि कई सारी ऐसी कंपनियां हैं जो कि फ्रॉडली वर्क करती है, जिसपे F S S I A का एक हॉल मार्क होता है। जैसे कि आप लोग देखेंगे ना, कोई भी फूड मटेरियल लेंगे उसके पीछे एक स्टैम्प लगा होता है किसी एक कंपनी का, तो वो ये होता है कि कम्युनिकेट करता है, मतलब कि हाँ ये फूड मटेरियल ठीक है कि नहीं है। सेकेंड थिंग, आप लोग जो चिप्स खाते हैं कम्युनिकेशन में जो आज की जनता है, मतलब कि आप कैसे जानेंगे कि हाँ आप लोग जो चिप्स लेना चाह रहे हैं, मतलब कि एक मैं किसी एक कंपनी का पर्टिकुलर नाम नहीं लेना चाहता बट एग्जांपल के कह रहा हूँ, मैगी है मान लीजिए हमारा, अब मैगी के नाम पे बहुत सारी कंपनियां अलग अलग नूडल्स बेच रही हैं, अपना सेल कर रही हैं। तो इसमें क्या है कि मैगी एक ब्रांड है, तो मैगी ने अपना नाम दिया मैगी। तो उस टाइप से हम लोग देखिए किसी भी दुकान में जाते हैं तो क्या कहते हैं, हमको मैगी दीजिए। तो कम्युनिकेशन है कि हाँ मैगी मतलब वो नूडल्स, तो इसका कम्युनिकेशन में ये चीज़ आता है। It indicates brand identification, मैंने बोला ना ब्रांड, वो उसको इंडिकेट करता है। एंड प्रोडक्ट प्रमोशन, साथ में जो भी प्रोडक्ट है उसको प्रमोट करता है। आपको एक इमेज देख रहे होंगे, देख पा रहे होंगे, ये जोमेटो का दिखाई दे रहा है आपको। और तो ये भी एक टाइप का ब्रांड, ये प्रमोशन ही हुआ। तो क्योंकि जोमेटो एक कंपनी है, आप भी जानते हैं, आप लोग कोई भी फूड मटेरियल मंगाते हैं खाने पीने का, चलो भाई कभी पनीर मंगा लिया, मिठाई मंगा ली, तो उससे हम लोग ऑर्डर कर लेते हैं इसको। The sorry it indicates brand identification and product promotion. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ब्रांड का आइडेंटिफिकेशन करता है और प्रोडक्ट को प्रमोट करता है। The printing usually include essential data such as list of ingredients, nutritional data, production data. मैंने आपको बताया था ना, आपको एक ये इमेज देख पा रहे होंगे, तो इसमें ये है कि उसका इंग्रेडिएंट, इसके अंदर कितना इंग्रेडिएंट यूज हुआ है, कितना न्यूट्रिशनल वैल्यू है, इसमें कैलोरी आप देख पा रहे होंगे, ज़्यादा डीपली दिखाई दे रहा है आपको। साथ में प्रोडक्शन डाटा, मतलब कि कब इसको प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर किया गया, ये कितने टाइम तक इसका सेल्फ लाइफ है, जिसे हम लोग एक्सपायरी डेट भी कहते हैं, कब तक इसका लास्ट डेट है। तो ये सब चीज़ें जो भी फूड मटेरियल है उसके पीछे ये सब चीज़ें प्रिंट होती हैं। आगे है contaminate. One of the primary and obvious objective of package is to contain the product. ये कॉन्टामिनेट है। This is essential for the efficient transportation, storage and distribution of the product. ये इसलिए ज़रूरी है ताकि हम लोग एफिशिएंटली किसी भी प्रोडक्ट का ट्रांसपोर्टेशन कर सकें, स्टोरेज कर सकें, डिस्ट्रीब्यूशन कर सकें, किसी भी प्रोडक्ट का कॉन्टामिनेट होने से उसको बचा सके। function of packaging, जिसे कन्वीनियंस भी कहते हैं, तो कन्वीनियंस क्या होता है? For the pack handler and user throughout the packaging chain, convenience feature such as ease of access, handling and disposal, product visibility. So thank you दोस्तों, uh, ये हमारा वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है। I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और इफ़ आपको इस वीडियो में किसी भी टाइप का डाउट होगा तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका जो भी डाउट है जल्द से जल्द उसको क्लियर कर दूंगा। और साथ में हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसको आप ज्वाइन जरूर करें, वहाँ से आपको इस लेक्चर का ये जो पी पी टी है ईजिली मिल जाएगा। और I hope दोस्तों आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.